चोटे से घर में चोटे से घर में अगनिवीर शहीद हुआ, लैंड माइन ब्लास्ट में शहीद हुआ, मैं उसे शहीद कह रहा हूँ, मगर हिंदुस्तान की सरकार उसे शहीद नहीं कहते हैं, नरेंद्र मोधी उसे शहीद नहीं कहते हैं, नरेंद्र मोधी उसे अगनिवीर कह हैं उस घर को पेंशन नहीं मिलेगी उस घर को कंपंसेशन नहीं मिलेगी शहीद का दर्जा नहीं मिलेगा और बिचारे बैटे हुए थे तीन बहने थी एक साथ बैठी हुए थी रो रही थी आम जवान को पेंशन मिलेगी जरूर दुख होगा मगर हिंदुस्तान के सरकार आम जवान की मदद करेगी मगर अगनिवीर को जवान नहीं कहा जा सकता अगनिवीर, use and throw मजदूर और आप उससे कहते हो उसको आप 6 महीने की ट्रेनिंग देते हो शे महीने की ट्रेनिंग देते हो दूसरी तरफ चाइना के जवान को 5 साल की ट्रेनिंग मिलती है राइफल लेकर उसके सामने ख़़ा कर देते हो उसके दिल में भाई पैदा करते हो एक जवान और दूसरे जवान के बीच में फूट डालते हो कि एक को पेंशन मिलेगी, एक को शहीद का दर्जा मिलेगा, दूसरे को नहीं मिलेगा और फिर अपने आपको देश बगत कहते हो, यह कैसे देश बगत है फिल्म स्टार जैसी फोटो थी उस लड़के की, फिल्म स्टार बॉलीवुड स्टार की फोटो थी, मैं सोच रहा था देखो इस युवान ने जान दी पीकर सर गलत बयानी करके सवन को गुमराह करने के कोशिश बगत नहीं है सब्सक्र देना चाहता है इसके एक करोण लुपे की धनराश चाहिता की रूप में उसके परिवार को महज़ा कराई जाती है इस परिवार की धरत बयानी से सब्सक्र जबराह करने की कोशिश नहीं की जानी चाहिए संसर्मावड़ अध्यक्त पीकर सर स्पिकर सर देखिए स्पिकर सर देखिए राजनाथ सिंग जी की एक राय है मेरी एक राय है सच्चाई अगनीवीरों को मालुम है हमें बोलने की जरुवत नहीं है अगनीवीर को किस चीज का सामना करना पड़ता है शहीत का दर्जा मिलता है या नहीं मिलता है कॉंपनसेशन मिलता है नहीं मिलता है पेंशन मिलती है नहीं मिलती है वो उसको मालुम है का रक्षा मंत्री जीता है यह केते हैं कि एक करो रुपया नहीं मिलता हैं सी राग मैंने अधिकृत रुप से कहा कि मारे जाने वाले अगनीवीर को जो सही दोता है उसको एक करो डुपया मिलता है Hemcall amplify पोजिशन सदन पर रखनी चाहिए मानियवर एस बंशूट जूट बोलने की जगा नहीं है मानियवर तो अगर और अगर ये नहीं रखे हैं तो उनको ये सत्यापन नहीं करते अपने स्टेट्मेंट का तो उनको सदन य। respect you अगनिवीरों से माफ़ी मांगनी चाहिए मनिए अगनिवीर की अगनिवीर की सच्चाई मैंने फ्लॉर अगनिवीरों को मालूम है उनके कहने से या मेरे कहने से कोई फरक नहीं पड़ता सच्चाई तो उनको मालूम है उनको मालूम है सच्चाई कौन बोल रहा है जरो मात जरो मात जरो मात क्योंकि सर ये विशय घंबीर है और अभी माने ग्रेमंत्री जी ने जो बात लखे हैं कि दो स्टेट्मेंट जो रक्षा मंत्री जी ने बताया सदन को और माने विपास के नेता राउल गांदी जी ने तो स्टेट्मेंट रखा है इसमें इन्हों ने जो कहा है कि रक्षा मंत्री बोलने से क्या फरक पड़ता है इतना हलका पुलका कैसे स्टेट्मेंट दे सकता है लीडर अफ ऑपोजिशन इसलिए सर इन्हों ने जो जो बात रखा है कुछ भी करना चाहिए और हम लोग में से अंडियम का मताबिक अपना पर रखेंगे सर्थ और स्पिकर सर और स्पिकर सर देश की सेना जानती है पुरा देश जानता है कि अगनिवीर स्केम सेना का स्कीम नहीं है पुरी सेना जानती है कि स्कीम प्राइ मिनिश्टर का ब्रेंचाइल्ड था जैसे जैसे नोट बंदी की गई वेसे ही आर्बिट्री तडीके से अध्यक्समाद है, मैं अध्यक्समाद है, मैं नेता प्रतिपक्षे बिनम्रता पूर्व करनोद करना से आता हूं कि किर्प्यावा सदन को गुमराह करने की कोशिश ना करें, अगनिवीर योजना के संबंध में बहुत सारे लोगों से 158 आरगनाईजेशन के साथ सीधा संबा अध्यक्समाद है, उसके सिधाव लिए गए हैं, तब यह अगनिवीर योजना लाई गई है, और बहुत सोच शमचकर यह योजना लाई गई है, और मैं यह भी असमच कर देना चाहता हूं, इस प्रकार की योजनाएं दुनिया के कई डेसों में हैं, यूस पे है, यूके म है, वहाँ पर किसी को कोई किसी प्रकार की आपती नहीं है, अब बिना अगनिवीर योजना के बारे में, समझे, बिना उस संबंध में कोई पूरी जानकारी हासिल किये, आपको इस तरीके से सदंग को गुबरा करना, इसे कडात उचित नहीं ठारा जा सकता है, मैं तो आप अगनिवीर सेना के खिलाफ है, जवानों के खिलाफ है, देश बक्तों के खिलाफ स्कीम है, हम इसकीम को नहीं चाते हैं, पहली बार हिंदुस्ताइन की हिस्ट्री में,